नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन क्लास टेंथ की मैथ बुक से लिया गया है, सीबीएसई बोर्ड के स्टूडेंट्स के। ये क्वेश्चन आपको पेज नंबर 245 में मिल जाएगा। ये चैप्टर नंबर 13 है, सरफेस एरिया वॉल्यूम से ये क्वेश्चन लिया गया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 8 है, जैसे कि आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। तो आज हम ये वाला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। चलिए देखते हैं क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। तो अभी के लिए जो क्वेश्चन है हमारा, इसमें ये बोला गया है कि फ्रॉम अ सॉलिड सिलेंडर, ठीक है, सिलेंडर कैसा है, सॉलिड है। अब सॉलिड का मतलब क्या होता है, देखिए आपके घरों में पाइप जो आती है पानी सप्लाई के लिए, वो हालो सिलेंडर होती है, खोखला होता है। आप उसके अगर एंड से उस पाइप के अंदर उंगली डालें तो आपका उंगली जो है वो चला जाएगा, वो हॉलो सिलेंडर है। पर ऐसा कोई सिलेंडर जिसमें आपकी उंगली ना जाए, वो पूरी तरह से मटेरियल से भरा हो, उसको हम कहते हैं सॉलिड सिलेंडर। ठीक है, अब उसमें से हमें क्या करना है कि एक conical कैविटी करनी है। Conical कैविटी का मतलब आपने जोकर का कैप देखा होगा या फिर कोन वाली आइसक्रीम देखी होगी, हिंदी में इसे शंकु कहते हैं। उसको काट करके निकालना है। कैसे पता चला? हालोड आउट करना है, मतलब काट करके निकालना है। देखिए यहाँ पर ये हमारे पास एक सिलेंडर है और यहाँ पर हम उसमें ऐसा कोई शेप जो है वो काट करके निकाल रहे हैं। ये वाला शेप जो है वो काट करके निकाल रहे हैं। तो इस क्वेश्चन में जो हमारी सरफेस एरिया टोटल कितनी होगी वो बताना है हमें। क्या बताना है? Total surface area of the remaining solid. तो चलिए देखते हैं कि ये तो हम कहानी समझ गए, पिक्चर समझ गए कि एक ठोस सिलेंडर है, उसमें कहीं भी गैपिंग नहीं थी। बाद में हमने एक कोन जैसे आकार का काट करके निकाल लिया, जिसकी हाइट कितनी है 2.4 सेंटीमीटर है और डायामीटर कितनी है वो है 1.4 सेंटीमीटर। ठीक है, तो इसका हमें बताना है कि जो टोटल सरफेस एरिया होगा रिमेनिंग सॉलिड का वो कितना होगा। ये क्या बोला है कि द नियरेस्ट सेंटीमीटर स्क्वायर। देखिए बहुत सारे स्टूडेंट इसको 2 पढ़ते हैं, ये दरअसल में ऐसे लिखा हुआ है सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, तो सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया की यूनिट होती है। नियरेस्ट का मतलब होता है आपको अप्रॉक्स बताना है। क्या बताना है? अप्रॉक्स बताना है। ठीक है, तो ज़्यादा घबराने की ज़रूरत है ही नहीं फिर तो। चलो फिर देखते हैं क्या दिक्कत है इसमें। हम्म, तो फ्रेंड्स अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मुश्किल से एक सेकंड लगेगा, सब्सक्राइब कर लो, video को लाइक कर लो और नोटिफिकेशन बेल दबा करके ऑल पर सेलेक्ट कर लो ताकि मेरे सारे वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ठीक है, सॉल्यूशन। अब देखिए यहाँ पर जो हाइट दिया है सिलेंडर का, वही हाइट आपकी कोन की भी होगी, क्योंकि कोन कहीं बाहर से नहीं, उसी सिलेंडर से काट करके निकाला जा रहा है। डायामीटर भी सेम ही होगा। तो यहाँ पर given height of cylinder H is equal to 2.4 centimetre. अब ये जो वैल्यू दी गई है ये आपको डेसिमल में दी गई है। मेरी सलाह यह है कि आप कोई भी वैल्यू को फ्रैक्शन में रखा करें, उससे काटने और सॉल्व करने में बहुत ही आसान हो जाता है। तो मैं यहाँ पे देखिए एक, अ, डेसिमल के बाद एक डिजिट है तो मैं यहाँ पर टेन से नीचे ऊपर मल्टीप्लाई करूँगा तो ये मुझे मिलेगा twenty four by ten centimetre. इसी प्रकार से जो डायामीटर दिया गया है सिलेंडर का, diameter of cylinder D is equal to हमें दिया गया है 1.4 सेंटीमीटर। अब मैं इसको भी जो है चेंज कर लूँगा तो ये हो जाएगा 14 बाई टेन सेंटीमीटर। अब अगर रेडियस की बात करें, है ना, रेडियस ऑफ सिलेंडर आर, तो जो सिलेंडर की रेडियस दी गई है वो डायामीटर बाई टू होगा, तो डायामीटर कितना है 14 बाई टेन अपान टू। बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पर गलती करते हैं, गलती मत करना, नीचे वन मान लीजिए, इसको ऊपर ले जाइए और इसको नीचे ले जाइए, तो ये आ जाएगा कितना, ये आ जाएगा fourteen by ten into two, two one जा टू, टू सेवन जा फोर्टीन, तो फाइनली कितना आ जाएगा सेवन बाई टेन सेंटीमीटर आ जाएगा। मैं बहुत बेसिक से सॉल्व कर रहा हूँ, तो इसमें बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होंगे जिनको ये चीज़ें आती होंगी तो वो बोर होते होंगे, ठीक है। देखिए बोर मत होइए, आपके भी, अ, कुछ ऐसे भाई हैं जिनको बहुत, अ, दिक्कत होती है, तो मैं यहाँ पर इसीलिए बेसिक से पढ़ा रहा हूँ। अब यहाँ पे देखिए हमारे पास हाइट भी आ गई, रेडियस भी आ गया। प्रॉब्लम आती है किसकी, प्रॉब्लम आती है सलेंट हाइट एल की, क्योंकि जब हम कोन का surface area निकालेंगे, कर्व surface area, तो वहाँ पर हमें पाई आर एल फार्मूला को अप्लाई करना पड़ेगा, जहाँ पर एल आता है। तो चलो फिर सलेंट हाइट भी कैलकुलेट कर लेते हैं। सलेंट हाइट, अब सलेंट हाइट किसे बोलते हैं, देखिए कोन में जो ये तिरछा वाला पोर्शन होता है ना, ये वाला या फिर ये वाला, इसको हम कहते हैं सलेंट हाइट एल, ठीक है। क्या कहते हैं, सलेंट हाइट, तिरछी, अ, ऊंचाई जिसको हम कहते हैं एल। तो एल का जो फार्मूला होता है वो होता है under root H square plus R square, height का स्क्वायर और प्लस रेडियस का स्क्वायर का जब हम स्क्वायर रूट लेते हैं तो हमारे पास सलेंट हाइट एल बनता है। अभी आपको पता है कि जो एच की वैल्यू है वो कितनी है, एच की जो वैल्यू है वो है ट्वेंटी फोर बाई टेन, ठीक, इसका आप स्क्वायर कर लीजिए। रेडियस की जो वैल्यू है वो है सेवन बाई टेन, इसका भी आप स्क्वायर कर लीजिए तो आपको क्या मिलेगा, देखिए अब यहाँ पर आपको स्क्वायर वन टू थर्टी तक का लर्न होना बहुत ज़रूरी है। नहीं लर्न है तो आप जा कर के लर्न कर लीजिए, मैंने अपने चैनल की प्लेलिस्ट में पढ़ा रखा है।
फिर यहाँ पर 24 का जब स्क्वायर करेंगे तो 24 का स्क्वायर 576 होता है, 10 का स्क्वायर 100 होता है। इसी प्रकार से 7 का स्क्वायर 49 और 10 का स्क्वायर 100 होता है। अभी यहाँ से देखिए डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर सेम सेम है, 100 100 है, तो ऊपर वाले को न्यूमरेटर को न्यूमरेटर को ऐड कर लेंगे। सिक्स प्लस नाइन फिफ्टीन होगा, फाइव राइट कर लेंगे, one carry. Seven plus four eleven होगा, वन कैरी, ट्वेल्व हो जाएगा, फिर से अगेन वन कैरी कर लेंगे। फाइव और प्लस वन कैरी सिक्स हो जाएगा अपान हंड्रेड। अब जब इसका स्क्वायर रूट लेंगे, है ना, तो देखिए सिक्स ट्वेंटी फाइव का जो स्क्वायर रूट होता है वो होता है ट्वेंटी फाइव। इसी प्रकार से हंड्रेड का जो स्क्वायर रूट होता है वो होता है टेन। अब जो सलेंट हाइट एल की जो वैल्यू आएगी वो twenty five upon ten centimetre में आएगी, या फिर आप अपनी लैंग्वेज में डेसिमल में लिखना चाहते हैं तो टू पॉइंट फाइव आएगी। देखिए एक जीरो है तो डेसिमल एक अंक लेफ्ट साइड में जो है वो स्लाइड हो जाएगा, खिसक जाएगा। फिलहाल मुझे फ्रैक्शन में लेना है तो डेसिमल की कोई ज़रूरत नहीं है। क्यों लेना है? क्योंकि काटने में बहुत आसानी होगी, आगे चल करके आप देखेंगे। तो यहाँ से हमें हाइट भी मिल गया, रेडियस भी मिल गया, सलेंट हाइट भी मिल गई। अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि भाई देखो टोटल surface area बताओ रिमेनिंग सॉलिड का। तो the total surface area of remaining solid, तो रिमेनिंग सॉलिड का जो टोटल surface area उसमें हम सबसे पहले सिलेंडर का कर्व surface area ऐड करेंगे, C S A of cylinder, यानी कि curved surface area of cylinder plus base area of cylinder plus C S A of cone. C S A मतलब होता है कर्व्ड surface area, ठीक है। अब यहाँ पर जो आपका सी एस ए होता है सिलेंडर का वो होता है टू पाई आर एच। जो बेस एरिया होता है वो सर्कुलर फॉर्म होता है, यानी कि सर्किल के फॉर्म में होता है, तो सर्किल का जो एरिया का फार्मूला होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर, ठीक है। फ्रेंड्स यहाँ पर थोड़ी दिक्कत आ गई है, है ना, सिस्टम थोड़ा लैग कर रहा है। एक बार आप कमेंट करके बताइए कि आपकी आवाज़ वगैरह सही आ रही है क्या, ठीक है। एक बार कमेंट करके बताइए क्या आवाज़ वगैरह सही आ रही है। हम्म, ठीक है, सब ओके है। So pi r square plus यहाँ पे जो कर्व surface area होगा कौन का, वो होगा पाई आर एल। तो ये हमारे पास फार्मूला है। अब यहाँ से ध्यान से देखना, ये जो पाई आर है ना, पाई आर, ये हम कॉमन ले सकते हैं और कॉमन लेने पे हमारा कैलकुलेशन और छोटा हो जाएगा। तो पाई आर जब कॉमन लेंगे तो यहाँ पर बचेगा टू एच प्लस यहाँ पर बचेगा आर और यहाँ पर बचेगा एल।
अभी पाई की वैल्यू होती है twenty two upon seven, R की वैल्यू आपने फाइंड की है सेवन अपान टेन, एच की वैल्यू होगी two into twenty four upon ten, ठीक। आर की जो वैल्यू होगी वो होगी सेवन अपान टेन, एल की जो वैल्यू आपने फाइंड की है वो फाइंड की है ट्वेंटी फाइव अपान टेन। आप ध्यान रखना, यहाँ से अभी इस सेवन और इस सेवन को कट कर दीजिए, इस ट्वेंटी टू इलेवन या ट्वेंटी टू और टू फाइव या टेन से कट कर दीजिए, तो इधर बचेगा इलेवन बाई फाइव, और इधर इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे तो टू इंटू ट्वेंटी फोर हो जाएगा, यानी कि फोर्टी एट बाई टेन। अब टेन यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, सबका जो डिनोमिनेटर है वो सेम है, तो हम यहाँ पर सिंपली क्या कर लेंगे, addition, forty eight plus seven plus twenty five upon ten. बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पर गलती करते हैं, देखते हैं कि सर डिनोमिनेटर में तो तीन बार टेन आया तो हम की क्यों ना तीन बार टेन लिख दें, वो गलत है, एक ही बार लिखा जाता है फ्रैक्शन के केस में। तो अभी हो जाएगा इलेवन बाई फाइव। अब इनको ऐड कर लेते हैं, देखिए eight plus seven fifteen plus five twenty two carry, four plus two six और plus two eight upon ten, ठीक है। अभी इस, अम, जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा, हमारे पास बचेगा एट्टी एट, कितना बचेगा eighty eight upon eleven eight जा eighty eight upon five, five से डिवीज़न कर लेते हैं तो फाइव वन जा इधर फाइव हो जाएगा, है ना। रिमेनिंग कितना बचेगा थ्री, और आ, अगेन अगला डिजिट एक कर, आ, ले लेंगे तो यहाँ पर थर्टी एट हो जाएगा, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, थ्री रिमेन हो जाएगा, पॉइंट लगाएंगे तो थर्टी हो जाएगा, फाइव सिक्स जा थर्टी। आंसर आ रहा है जो वो आ रहा है seventeen point six centimetre square, ठीक है। लेकिन चूंकि हमें नियरेस्ट में आंसर देना है तो ये वाला जो है फाइव से बड़ा है, तो हम यहाँ पर इसमें एक डिजिट ऐड कर लेते हैं, ऐसा रूल होता है, ठीक है। अगर लास्ट डिजिट फाइव से बड़ी है तो उसके पहले वाले डिजिट में एक ऐड कर लीजिए, तो यहाँ पर हो जाएगा एटीन सेंटीमीटर स्क्वायर नियरेस्ट, ये आपका आंसर होगा नियरेस्ट में, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ स्टूडेंट्स कि इस video में मैं आप लोगों को कुछ समझा पाया हूँगा। अगर ये video आप लोगों को हेल्पफुल लगा है तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। इसी प्रकार के video लेके मिलते रहेंगे अगले video में, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।